नमस्कार, मैं Neha Joshi, आप देख रहे हैं the fact India. Rajasthan में बाड़मेर जैसलमेर सीट से निर्दलीय प्रत्याशी Ravindra Singh Bhati ने ग्रेट खली के दौरे पर निशाना साधा है। भाटी ने बीजेपी और कांग्रेस पर प्रहार किया है और भाटी ने कहा कि युवा साथियों से सुना है कि यहाँ रेसलर the खली आ रहे हैं। खैर, मैं भी सभी से यही कहूँगा कि आप उन्हें जरूर देखने जाएं, लेकिन छब्बीस तारीख को मतदान सोच समझकर करना है और किसे करना है ये भी आप जानते हैं। आगे उन्होंने कहा कि अभी दौरों का सिलसिला शुरू हुआ है, जिले में खली खलबली आ रहे हैं, लेकिन किसी के आने जाने से कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। फिल्म स्टार सनी देओल के दौरे पर भी भाटी ने कहा कि गदर फिल्म में जिन्होंने हेडपंप उखाड़ा था वो भी थोड़े दिनों में आने वाले हैं। यहाँ आकर बोलेंगे कि ढाई किलो का हाथ है, लेकिन उन्हें कैसे बताएं कि आपके ढाई किलो के हाथ के सामने जनता का पाव भरी काफी है। उन्होंने कहा कि सभी को यहाँ की जनता वोटिंग मशीन का बटन दबाकर आगामी छब्बीस अप्रैल को जवाब देगी। बिना नाम लिए प्रत्याशी Kailash Choudhary पर भी हमला करते हुए भाटी ने कहा कि हर पाँच साल में आते हैं और झूठे वादे करके चले जाते हैं, लेकिन अब वो दौर खत्म हो गया है। खली और खलबली से काम नहीं चलने वाला है। यहाँ की जनता पाँच साल का हिसाब मांगने के लिए अब आगे आई है। भाटी ने कहा कि वो पहले भी खुले मंच पर दोनों ही पार्टियों के प्रत्याशियों को उनकी बात रखने की चुनौती दिए थे। साथ ही मौजूदा सांसद से पाँच साल में बाड़मेर के लिए क्या किया उसका हिसाब देने को भी कहा था, लेकिन वो तैयार नहीं हुए। भाटी ने कहा कि उनके पास जवाब नहीं है, इसलिए वो मनोरंजन शुरू कर दिए हैं। भाटी ने आगे तंज कसते हुए कहा कि जनता भी आपके साथ छब्बीस अप्रैल को एंटरटेनमेंट करने वाली है। भाजपा प्रत्याशी Kailash Choudhary के समर्थन में रेसलर the खली और फिल्म अभिनेता सनी देओल, कंगना राणावत सहित कई बड़ी हस्तियों के आगामी दिनों में चुनाव प्रचार की चर्चा जारी है। कांग्रेस प्रत्याशी उमेदाराम बेनीवाल के पक्ष में पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, पूर्व उप मुख्यमंत्री sachinpilot, Jignesh Mevani समेत कई बड़े नेता चुनावी प्रचार को धार देंगे। इस पर आपका क्या कुछ कहना है, कमेंट करके जरूर बताएं। देखते रहें the fact India. मैं Neha Joshi.
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.